Friends, welcome to AK Invest Academy. आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे psubnkbees, जो कि निफ्टी psu bank index के ऊपर बेस्ड एक ETF है, उसमें कैसी स्विंग ट्रेड शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म में अपॉर्चुनिटी दिख रही है। वैसे तो ये ETF पिछले कुछ दिनों में काफ़ी अच्छा रनअप दिखा चुका है, जब से निफ्टी ने 19,000 का लेवल क्रॉस किया है। ये ETF अगर आप इसमें पहले से काम करते हैं या अगर आप इसके नेचर के बारे में जानते हैं तो काफ़ी वॉलेटाइल मूव्स देता है ऊपर और नीचे की तरफ, काफ़ी वाइल्ड स्विंग्स देता है। तो ऊपर की तरफ तो ये स्विंग काफ़ी अच्छा लगता है, पर नीचे की तरफ आपको रिस्क मैनेज करना भी बहुत ज़रूरी है, because इसकी मूवमेंट काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है, even more volatile than bank Nifty. तो शुरू करते हैं आज की वीडियो कि इसमें मैं क्या बताना चाहता हूं आप सबको। इसके लिए चलिए चलते हैं ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पर। चलिए देखते हैं मंथली चार्ट पर ये इंडेक्स कैसा कर रहा है। CNX PSU Bank Index इसका अंडरलाइंग इंडेक्स है psubnkbees ETF का। तो मंथली चार्ट पे हमें दिख रहा है, मैंने काफ़ी लाइंस ड्रॉ करी हैं रेजिस्टेंस लेवल्स की, तो आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी। तो पिछले 2008-10 से यहाँ पे दिख रहा है और 2023 तक का यहाँ पे चार्ट है। तो मंथली चार्ट पर अगर हम देखें तो ये इंडेक्स की movement Nifty and bank Nifty की तरह पॉजिटिवली स्लोपिंग अपवर्ड्स बिल्कुल भी नहीं है। ये काफ़ी वॉलेटाइल रहा है, रेंज के अंदर रहा है एंड पिछले 12-13 साल में अपना ऑल टाइम हाई को भी क्रॉस नहीं कर पाया है। तो अगर हम इस मंथली चार्ट के रेजिस्टेंस लेवल्स यहाँ पर देखें तो 4400 से लेकर 4450 पर एक रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि इस इंडेक्स ने जनवरी 2015, then अक्टूबर 2017 एंड अभी जुलाई 2023 में दोबारा से उन्हीं लेवल्स के आसपास है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। ऑल्दो ऑल टाइम हाई ये है, पर इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल ज़्यादा ये है because यहाँ पे दो बार रेजिस्टेंस ले चुका है एंड थर्ड टाइम यहाँ से क्रॉस करने का ट्राई कर रहा है। अगर हम अंडरलाइंग मार्केट्स की मूवमेंट देखें, अंडरलाइंग इंडेक्स देखें, बैंक्स देखें जो भी इस ETF का पार्ट हैं, तो नीचे की स्टोरी काफ़ी इंटैक्ट लगती है एंड मुझे लगता है कि इस बार इसे ये लेवल क्रॉस कर जाना चाहिए। तो multi-year breakout ज़रूर आएगा, ऐसा लग रहा है मुझे। आ, तो नियर टर्म में देखें तो ये वाला जो स्विंग हाई है 4615, 4620 के आसपास, जो कि यहाँ से तीन साढ़े तीन परसेंट की मूवमेंट है। नियर टर्म में ये तो पहला टारगेट है ही, बट ये जो ऑल टाइम हाई है जो कि पिछले 13 साल से क्रॉस नहीं हुआ, जो कि इंडेक्स लेवल पर 5375 है, तो ये अगर देखें तो करंट लेवल से ऑलमोस्ट 20% की मूव है, विच इज नॉट बैड. तभी मैंने थंबनेल पर 51, 55 एंड 58 इंपॉर्टेंट लेवल्स लिखे हैं, जो कि आगे आने वाले टाइम में टेस्ट या फिर क्रॉस भी हो सकते हैं।
अब मंथली चार्ट के बाद अगर हम वीकली चार्ट पर आए तो देखते हैं कि क्या चल रहा है। यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी स्टोरी है, मतलब कोविड के टाइम से यहाँ से चलना शुरू हुआ। आपको जान के हैरानी होगी कि इस इंडेक्स का कोविड के टाइम में 1100 का लेवल आया था एंड अब 4400, that means four times in how many years, it's like March 2020 and सवा तीन साल में ये इंडेक्स फोर टाइम्स हो चुका है नीचे के लेवल से। तो क्या हर कोई यहाँ पकड़ पाया? बिल्कुल भी नहीं। बट यस, क्या ये मुझे अब स्ट्रांग लग रहा है? बिल्कुल, बिकॉज पिछले एक वीक में ही इसने साढ़े आठ परसेंट की स्ट्रांग मूव दिखाई है। अगर आप देखें तो यहाँ से करेक्शन आई थी एंड काफी ज्यादा कंसोलिडेट करा ये इंडेक्स दिसंबर 2022 में करेक्शन दिखाने के बाद आ, मार्च में इसने लो बनाया जो रिसेंट लो था, फिर उसके बाद यहाँ से थोड़ा अप मूव दिखाया और यहाँ पे काफी टाइम कंसोलिडेट करा। अब ये कंसोलिडेशन के बाद ये काफी अच्छा ब्रेकआउट आया है एंड ये फिर से एक इंपॉर्टेंट लेवल की तरफ है। अब यहाँ से आ, अगर हम देखें तो डेली चार्ट पर हमें दिखेगा कि ये चार पाँच छः सात कैंडल्स काफ़ी स्ट्रांग हैं जो निफ्टी के 19,000 लेवल क्रॉस करने के साथ साथ आई हैं। सेकेंडली, इसने फ्राइडे के दिन नीचे आने की कोशिश की थी, नीचे आने की कोशिश की थी एंड थोड़ा करेक्ट करने की ट्राई किया था। अगर मैं आवरली चार्ट पर जाऊं तो आपको दिखेगा साफ, पर यहाँ पर इसने फिर से एक सपोर्ट लिया एंड काफ़ी अच्छी दो स्ट्रॉन्ग आवरली कैंडल्स बनाई। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आ, आने वाले कुछ हफ्तों में ही ये आ, ये वाला लेवल तो आराम से देख लेगा एंड देन 20% का जो लेवल है जो कि 5375 इंडेक्स पर है उसे भी ये बिल्कुल देख सकता है। अब हम टेक्निकल्स देखने के बाद थोड़ा ये देखना चाहें कि फंडामेंटली नीचे जो अर्निंग्स हैं एंड जो वैल्यूएशंस हैं वो कैसे काम कर रही हैं एंड उसके हिसाब से क्या ये इन लाइन लगता है विद टेक्निकल्स। तो आइए देखते हैं एंड इसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूं निफ्टी इंडाइसिस की वेबसाइट पर। निफ्टी इंडाइसिस की वेबसाइट पर चलें तो हमें यहाँ पे इंडाइसिस का हिस्टोरिकल डेटा भी मिलेगा। अब हम इंडाइसिस देखें तो यहाँ पे आपको दिखेगा रिपोर्ट्स के अंदर हिस्टोरिकल डेटा एंड इसमें हम देखेंगे कि निफ्टी पीएसयू इंडेक्स का हिस्टोरिकल डेटा में वैल्यूएशन वाइज ये क्या कर रहा है। ऑल्दो पीबी रेशियो एक बेटर मेजर होता है बैंक्स की फाइनेंशियल एनालिसिस करने के लिए, but to understand it on a high level हम पीई रेशियोज भी देखते हैं कि कैसे कितना सस्ता और कितना महंगा लग रहा है ये इंडेक्स इन लेवल्स पर इतना रन होने के बाद भी। तो यहाँ पे इक्विटी में जाएं एंड देन इंडेक्स में आ, हम निफ्टी पीएसयू इंडेक्स को देखें, PSU bank इंडेक्स को, तो ये आपको दिखेगा यहाँ पे।
इस इंडेक्स ने जो पिछला हाई बनाया था वो दिसंबर 2022 में बनाया था। अगर मैं आपको चार्ट पर दिखाऊं अभी, एंड मार्च में देन इसने लो बनाया एंड अब फिर से ये ऊपर की तरफ चल रहा है। तो यहाँ पे आपको दिखेगा, अगर मैं वीकली चार्ट पे आपको दिखाऊं तो आपको दिखेगा कि इसने दिसंबर के आसपास हाई बनाया था 2022 में एंड मार्च में इसने लो बनाया था। अब ये फिर से इन लेवल्स के आसपास पहुंच गया है। तो हिस्टोरिकल डेटा में देखें तो यहाँ पे हमें पी रेशियो सिलेक्ट करना पड़ेगा एंड देन अगेन यहाँ पे पीएसयू इंडेक्स सिलेक्ट करना पड़ेगा, PSU bank index this one. अब इसमें मैं दिसंबर से लूँगा, पिछले दिसंबर 2022 से यहाँ से, एंड देन मैं पी और पीबी दोनों ले लेता हूँ। ऑल्दो मैं आपको पी के बारे में ही ज़्यादा बताऊंगा यहाँ पे, बिकॉज पीबी को समझना थोड़ा अलग तरीके से समझना पड़ेगा उसे। अब पी रेशियो को देखें अगर हम, तो अभी ये 8.27 की पी रेशियो है इंडेक्स की सेवन्थ जुलाई को। अगर मैं पीछे चलूँ और दिसंबर में देखूं जहाँ पे इसने हाई बनाया था, तो इसने 10.94 की पी यहाँ देखी थी, फिर 11.52, देन 11.58, मतलब यही ऑलमोस्ट हाई है पी का। 11.58 का हाई बनाया इसने पी ने, ओके। एंड देन जब मार्च में करेक्शन आई, तो मार्च में जब इसने लो बनाया तो इसने पी लेवल्स पर क्या लो बनाया, 8.20, 8.08 एंड देन अगेन 8.1, 8.08। तो 8.1, 8.08 जो है ये यही उसने लो बनाया मार्च में जब मार्केट नीचे गई। अब दोबारा मार्केट ऊपर की तरफ है एंड पी स्टिल 8.27 है। तो आप तो आपको ये सोचकर हैरानी नहीं हो रही कि ये कैसे पॉसिबल है, इंडेक्स ऊपर के लेवल पे है एंड पी रेशियो अभी भी सिमिलर लेवल्स पे है। वो इसलिए बिकॉज अंडरलाइंग अर्निंग्स बढ़ चुकी हैं। अगर मैं 49.57 का वो लूँ जो कि PSU bank भी इसका करंट प्राइस है, उसको 8.27 से डिवाइड करूं तो पर ETF 5.99 की अर्निंग्स है इस ETF में, राइट। और अगर मैं सेम लेवल्स पर जाना चाहूँ, 11.58 का अगर इसने हाई बना दिया पी में, तो 69 इसका टारगेट बनता है, जो कि काफ़ी दूर का टारगेट है यहाँ से। बट मैं मानता हूँ कि 11.58 एक हाई था पी में, 8.08 का लो बनाया, तो अगर इसकी एवरेज को भी अचीव कर लिया, मान लीजिए 9.8 तक भी पहुंच गया ये पी रेंज, तो जहां हमने कैलकुलेट करा था कि 5.99 ईपीएस है, तो 9.82 तक जाने पर भी इसका टारगेट कम से कम 58-59 का दिखता है। That's why 51, 55 and 58 on the thumbnail.
तो ये सब एनालिसिस मैंने आपको करके दिखाया कि कैसे मुझे टेक्निकली और फंडामेंटली ये अच्छा लग रहा है ETF एंड आने वाले टाइम में क्यों ये ऊपर की अच्छी मूव दिखा सकता है। होप आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो और नई लर्निंग्स मिली हो, चार्ट्स को कैसे देखना है, उसको फंडामेंटली कैसे कनेक्ट करना है, ये सब सीखने को भी मिला हो। अगर ऐसा है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड यूट्यूब के एल्गोरिथम को भी बता दीजिए कि ये वीडियो कितनी इंपॉर्टेंट है सब लोगों की फाइनेंशियल लिटरेसी के लिए। Thanks for watching the video guys. This is Amanpreet signing off. Take care, bye bye.